हेलो डोस्तों तो देखिए यह है सैन्डविच कितना यम्मि लग रहा है यह सैडविच हम बनाए हैं फलाफिल और हमुस के साथ बहुत ही यम्मि लगता है अगर आप घर में बना रहे हैं हमुस और फलाफिल तो इसे आप ज़रूर बना के ट्रा een करेग hazis कैसे नम्सकार दोस्तों आपका हमारे चाइनल में स्वागत है तो आज हम बनाएंगे तो चलिए हम देख लेते हैं कि- हम यह कैसे बनाएंगे यह सेंडविच बहुत हिस्वादिष्ट लगता है तो चलिए फिर सामगरी देख लेते हैं कि हम यह सेंडविच कैसे बनाएंगे और खाने में बहुत हिस्वादिष्ट लगता है दोस्तों आज हम बनाएंगे हमुस खबूस फलाफिल वाला सेंडविच बहुत ही जल्दी जटपट बनने वाला सेंडविच है और बहुत ही स्वाधिश्ट लगता है एक खाने में तो चलिए हम बनाते हैं हमुस खबूस फलाफिल का सेंडविच इसके लिए हमें चाहिए यहाँ पे हम सलात काटे हैं, खीरा, पत्ता गोभी, गाजर, सिम्ला मिर्च, टमाटर, थोड़ा सा नीबू चाहिए और काला नमक, और हमें यहाँ चाहिए खबूस, अर्भी, रोटी है यह, तो इसी में हम बनाएंगे सेंड्विच, तो चलिए, पहले हम सलात की सामगरी को मिला लेते हैं एक साथ, और यह बहुत ही जटपट बनने वाला, साम का नास्ता कहिए, दो पहर में, इसमें हम डालेंगे, ताला नमा, और बस, नीबू का रस, और इसे, मिक्स करेंगे, इसमें थोड़ा सा हम डालेंगे काली मिर्ज का पाउडर, तो यहां हम इसमें काली मिर्ज का पाउडर डाल देते हैं, इसे फिर से मिक्स कर देते हैं, और इसे अब हम बनानाय स्टार्ट करते हैं, यह काफी बड़ी रोटी है, इसको हम बेच से काट लेते हैं, आप चाहेंगे तो इसको एक भाग और कर सकते हैं तो दोस्तों इसे हम ऐसे बीच से खोलेंगे और ये हमूस है घर में बनाया हुआ इसका वीडियो आप लोगों को मिल जाएगा इसके अंदर हम लगाएंगे अच्छी तरह से इसके बाद जो हम सलाद बनाये हैं उसको भी इसके अंदर हम भरेंगे आप कोई भी डिजाइन में इसे भर सकते हैं यहां पर है फलाफिल इसे हम हाथ से ऐसे थोड़ा सा पिच्टा के इसमें करीब तीन फलाफिल भरेंगे आप कम ज़्यादा आप अपने हैं और इससे इस तरीके से बस करना है हम वह ऐसे करके दिखाए हैं अब एक इसके उपर भी आप लगा सकते हैं और इसके बीच में आप सलाथ भर दीजिए और यहां पर हलका हलका पिच्टा के हम फलाफिल रखेंगे और बस इसको हमें मुख को बंद कर देंगे यह बन गया दूसरा वाला आप जैसे चाहें आप भरके बना सकते हैं यह सेंडविच बहुत ही स्वादिष्ट बनता है आप इसे जरूर बनाईएगा आप खाईएगा फैमली को खिलाईए बहुत अच्छा लगता है तो दोस्तों लीजिए फाला फिल सेंडविच बन के बिल्कुल रेडी हो गया इसके साथ हम रखे हैं हमूस फाला फिल के साथ भी खा सकते हैं सेंडविच के साथ भी लगा के खा सकते हैं तो कैसा लगा आप लोगों को हमारा बनाने का तरीका अगर आप घर में हमूस फाला फिल ऐसा कुछ बना रहे हैं तो आप ये सेंडविच जरूर बनाईएगा क्योंकि सब कुछ घर में रहेगा तो फटा फट ये आप सेंडविच बना सकते हैं तो अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक सेयर कमेंट जरूर करिए सब्सक्राइब करिए और प्लीज लाइक जरूर करिए तो मिलते हैं नेस्ट वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों